तो चलो प्यारे बच्चों इस वाले क्वेश्चन को देखो कि इसमें क्या कहते हैं। एक solid sphere of mass m radius r place inside a hollow spherical shell. ये जो है वो होलो स्फेरिकल सेल है, दिस इज द सेल। तो ये होलो स्फीयर है और ये जो दिख रहा है आपको ये सॉलिड स्फीयर है, ठीक है ना। और सॉलिड स्फीयर होलो स्फीयर के अंदर है जैसा कि इमेज में दिखाया गया है, और ऐसे ही रखा हुआ है जैसा आपको दिखाया गया है। अब सेल का मास m है और सेल की radius r है। यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जो, हम्म, हाँ, और ये जो सॉलिड स्फीयर है इसका मास m है, इसका radius r है। अब कहता है एक तीसरा आया m dash placed on the line joining centre of two from the x point of contact, मतलब यहाँ से डिस-, यहाँ से हमें डिस्टेंस स्टार्ट करना है और यहाँ से ऊपर लाइन, सीधी लाइन में x डिस्टेंस पर एक स्मॉल m डैश रखूँगा। तीन लोकेशन में रखूँगा, फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड, तीन पॉइंट पर रखूँगा m डैश को। तो उस पर लगने वाला resultant, the magnitude of the resultant gravitational force on this sphere, this particle due to sphere and shell. तो स्फीयर और सेल मिलके कुल कितना फोर्स लगाएँगे इसकी कैलकुलेशन हमें करनी है। तो पहले केस में देखो कहाँ रखा गया है। तो पहले केस में अगर तुम देखोगे बच्चों तो ये जो रखा गया है वो आर, आर क्या है भाई, इस स्फीयर, इस छोटू स्फीयर का ये वाला डिस्टेंस स्मॉल आर है। तो आर जो पॉइंट रखा गया बट टू आर से कम है यार, ये वाला टू आर है, तो ये जो है वो टू आर है और टू आर से कम है, और मतलब यहाँ इसके सेंटर के, स्फीयर के सेंटर के ऊपर रखा गया है यहाँ पर, ठीक है। तो अगर यहाँ पर रखा गया, ये इसका लोकेशन है, तो स्फीयर के सेंटर से ये डिस्टेंस कितना हो जाएगा वो हमें ज़रूरत पड़ेगा, क्योंकि ये पूरा डिस्टेंस कितना है, ये पूरा डिस्टेंस एक्स है, ठीक है। तो स्फीयर के सेंटर से ये वाली डिस्टेंस कितनी हो जाएगी यार, एक्स माइनस आर हो जाएगी। नहीं समझे, देखो इसको मैं इधर जूम करके एक बार फिर से आपको समझा देता हूँ कि ये स्फीयर ऐसा कुछ यहाँ से ये जो डिस्टेंस है यहाँ पर रखा हुआ है पार्टिकल, तो ये जो डिस्टेंस है बेसिकली यहाँ से लेके यहाँ तक वो तो एक्स है यार, ठीक है। और हमें सेंटर से डिस्टेंस जरूरत पड़ेगा फोर्स में, और ये पूरा का पूरा डिस्टेंस कितना है, तो ये पूरा का पूरा डिस्टेंस स्मॉल आर है। तो ये जो डिस्टेंस है इसके सेंटर से ये कितनी होगी, ये वाली डिस्टेंस, तो ये वाली डिस्टेंस हमें ज़रूरत पड़ेगी, ये आ जाएगी एक्स माइनस आर। तो अब इस वाले पार्टिकल, ये जो एम डैश का पार्टिकल है इस पे, तो ये जो बड़े वाले सेल के तो अंदर है, इसके सेल जो कैपिटल एम के अंदर है, तो इसका जो फोर्स है उस, इसका जो फोर्स है वो तो इस पे जीरो लगेगा, लेकिन ये इस छोटो ये जो स्फीयर है सॉलिड स्फीयर के अंदर है, तो इस सॉलिड स्फीयर तो फोर्स लगाएगा, जो बड़ा वाला सेल था, ये जो बड़ा वाला सेल था उसकी वजह से फोर्स जीरो होगा। तो इस पॉइंट पर तुम देखोगे तो कितना फोर्स लगेगा, तो फोर्स की जो वैल्यू हो जाएगी force due to shell plus due to force due to sphere. तो ये दो मतलब इन दोनों का वेक्टोरियल सम होगा और एक ही लाइन में है। तो ये बेसिकली तुम देखोगे तो force due to shell, shell के अंदर है तो अंदर पे फील्ड जीरो होता है, फोर्स जीरो होता है। लेकिन यहाँ पर ये जो सेल है वो यहाँ पे ये वाला जो ये, ये कितना फील्ड बना रहा है उससे अगर मल्टीप्लाई कर दोगे, क्योंकि बाहर वाला ये जो डॉट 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 है ये सॉलिड स्फीयर का ये डॉट डॉट, ये तो कोई फोर्स लगाता ही नहीं यार। तो यहाँ पर जो फोर्स होता है simply mass multiplied by field की वैल्यू, सिंपली कई बार आ चुका है, किसी भी पॉइंट पर फोर्स निकालना हो तो उस पॉइंट पर लगने वाला फोर्स और फील्ड से मल्टीप्लाई कर दोगे तो फोर्स की जो वैल्यू इस केस में आ जाएगी मास और ग्रेविटेशनल फील्ड सॉलिड स्फीयर के का क्या होता है, ग्रेविटेशनल फील्ड सॉलिड स्फीयर का होता है G mass of the solid sphere distance from the centre, distance, distance from the centre और मल्टी डिवाइडेड बाई radius का क्यू। तो डिस्टेंस फ्रॉम द सेंटर क्या है यहाँ पर, तो G capital M distance from the centre है एक्स माइनस आर और डिवाइडेड बाई आर की पावर क्यू। तो आर की पावर क्यू यहाँ पे स्मॉल आर की पावर क्यू मतलब यहाँ स्मॉल आर की power Q, this is the final solution. तो नेट फोर्स आ जाएगा तो G capital M M dash, ये एम डैश है, M dash is equal to X minus R और आर की पावर क्यू, सॉलिड स्फीयर का radius. तो आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा। दूसरे केस में देखो कहाँ रखे हो, दूसरे केस में टू आर से अधिक है मतलब इसके ऊपर, लेकिन टू आर कैपिटल आर से कम है, मतलब यहाँ पर कहीं पर होगा। तो उसके लिए मैं दूसरा डायग्राम यूज करता हूँ। तो चलो ये वाला डायग्राम मैं यूज करता हूँ केस टू का। तो केस टू में जो पार्टिकल है वो यहाँ से टू आर से अधिक है पर टू कैपिटल आर से कम है, तो ये डिस्टेंस बेसिकली एक्स है और इसके सेंटर से हमें डिस्टेंस की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये जो है वो इनसाइड सेल है, इनसाइड सेल है, बड़े वाले सेल के अंदर है। तो बड़े वाले सेल की वजह से जो फोर्स होता है जीरो, क्योंकि इसके अंदर फील्ड जीरो होती है, तो इस बड़े वाले सेल की वजह से तो फोर्स जीरो हो गया। पर ये छोटू वाली सेल के सेंटर, ये जो छोटू वाली सेल है इसकी सेंटर से कितने डिस्टेंस पे है, तो ये हमें निकालना पड़ेगा भाई। और ये डिस्टेंस कितना है, तो ये डिस्टेंस स्मॉल आर है, तो ये डिस्टेंस कितना आ जाएगा एक्स माइनस स्मॉल आर।
ठीक है, this is basically the force. तो अगेन जो फोर्स की जो वैल्यू होगी इस पे, तो force due to shell plus force due to sphere का सम होगा, सॉलिड स्फीयर का। तो यहाँ सेल की वजह से तो फोर्स जीरो होगा, सॉलिड स्फीयर का कैसे लिखते हैं, मास मल्टीप्लाइड बाई उस पॉइंट का फील्ड, तो इज इक्वल टू मास। और अब जो सेल है वो पॉइंट मास की तरह बिहेव करेगा, तो पॉइंट मास की तरह बिहेव करेगा तो जी मास ऑफ स्मॉल एम और डिस्टेंस एक्स माइनस आर का, एक्स माइनस आर का whole square, field due to point mass, तो एक्स माइनस आर का होल स्क्वायर वही एम डैश है। तो फाइनली एफ की वैल्यू आ जाएगी G M M dash over X minus R का whole square. This is the final solution of this problem of part 2। तो पार्ट 2 का ये वाला। चलो पार्ट 3 में देखो कहाँ रखे। पार्ट 3 में x is greater than two R, मतलब आउटसाइड है। तो अगर ये आउटसाइड है पार्ट 3 केस, केस थर्ड में, केस थर्ड में जो एस पॉइंट मास है वो आउटसाइड है स्फीयर के, तो ये डिस्टेंस कितना दिया हुआ है, यहाँ से डिस्टेंस मेजरमेंट हो रहा है, तो ये डिस्टेंस पूरा का पूरा डिस्टेंस एक्स है। अब दोनों के सेंटर से डिस्टेंस निकालना पड़ेगा, तो ये जो डिस्टेंस है सेंटर से, ये वाली डिस्टेंस कितना भाई, स्मॉल आर. तो अगर ये स्मॉल आर है तो ये डिस्टेंस कितना आ जाएगा, एक्स माइनस स्मॉल आर. तो सॉलिड स्फीयर के सेंटर से एक्स माइनस स्मॉल आर, और ये डिस्टेंस कितना है बोलो, तो ये डिस्टेंस पूरा का पूरा, अरे भाई ये पूरा कैपिटल आर, तो यहाँ से सॉलिड सेल के सेंटर से कितना आ जाएगा, X minus two capital R, ये वाली डिस्टेंस आ जाएगी। यहाँ गलती हो गया, माफ कर दो मेरे भाई, ये, ये वाला जो डिस्टेंस है ये, हाँ ये पूरा आर है, तो ये आ जाएगा एक्स माइनस कैपिटल आर। तो सेल के डिस्टेंस से जो मास है वो एक्स माइनस कैपिटल आर पे है, और जो सॉलिड स्फीयर है उससे एक्स माइनस स्मॉल आर पे है। तो इस पॉइंट में जो फोर्स आएगा वो इधर की डायरेक्शन में सेल का भी आएगा और इधर की डायरेक्शन में स्फीयर का भी आएगा। तो इस टाइम में जो फोर्स आएगा, force due to shell plus force due to sphere, तो दोनों पॉ-, दोनों के लिए बाहर है, तो दोनों पॉइंट मास की तरह बिहेव करेंगे। तो अगर पॉइंट मास का बिहेव करेंगे तो पॉइंट मास का भाई कैसे लिखते हैं, Newton's law of gravitation apply कर दो, तो ये आ जाएगा capital G small M, solid का लिख रहा हूँ, और M dash over X minus R का होल का स्क्वायर। ठीक है, ये रहा किसका, सॉलिड स्फीयर का इस पे लगने वाला फोर्स।
प्लस सेल का देखो तो सेल जी, सेल का मास कैपिटल एम और इसका मास एम डैश और बाहर के लिए जो है वो x माइनस आर के स्क्वायर पे है। तो this is final solution of this problem. तो आई होप कि आपको ये इसका आंसर है, ये तीनों पार्ट का सोल्यूशन समझ में आ गया होगा। तो अपना बहुत ख्याल रखो, मोटिवेटेड रहो और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहो, बिकॉज हम लोग बहुत, मैं बहुत मेहनत कर रहा हूँ बच्चों तुम्हारे लिए। तो एक लाइक और सब्सक्राइब और आ, बनता है।